नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोच Mario Rivera के बारे में। तो दोस्तों SC east Bengal FC के कोच Mario Rivera को लेकर आज हम डिटेल्स में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बात करने से पहले मैं आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। তো বন্ধুরা, আপনারা east bengal fc সম্পর্কে কোয়েশ্চেন করতে পারেন, আমি তার উত্তর দেওয়ার চেষ্টা করব। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल Mario Rivera coach है और सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि Mario Rivera के अंडर में SC east bengal FC ने कैसा प्रदर्शन किया है। तो दोस्तों SC east bengal FC ने Mario Rivera के अंडर में इस सीज़न का पहला जीत हासिल किया और सबसे बड़ी बात और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट मुझे ये लगता है Mario Rivera के अंडर में SC east bengal FC का स्क्वाड में वो है दोस्तों कि स्क्वाड में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी आया है, प्लेयर्स का कॉन्फिडेंस काफ़ी ज़्यादा हाई हुआ है और पिछले कुछ मैचेस से अगर SC east bengal FC का प्रदर्शन देखें तो बहुत ही ज़्यादा शानदार रहा है। तो ऐसा हम नहीं कह सकते कि Mario Rivera के अंडर में east bengal fc ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। हालांकि रिजल्ट east bengal fc के हक में नहीं रहा, लेकिन दोस्तों मुझे east bengal fc का प्रदर्शन बहुत ही अच्छा लगा और हम सभी को east bengal fc के साथ रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अभी east bengal fc बहुत ही ज़्यादा ख़राब दौर से गुजर रही है और Mario Rivera ने जैसा अपना टीम को अभी मैनेज किया है शायद ही कोई कोच आकर इतना जल्दी अच्छा मैनेज कर पाता। तो हालांकि east bengal fc के हक में रिजल्ट नहीं जा रहे हैं, कुछ दोस्तों लक भी east bengal fc के साथ नहीं है पिछले दो सीज़न से। तो खैर east bengal fc के कोच अभी फ़िलहाल Mario Rivera काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस है अपनी इस टीम को लेकर। और दोस्तों Mario Rivera अभी आ, सोच रहे हैं कि पेरोसिविच और मार्सेलो का जोड़ी किसी भी तरह से बन जाए। तो हम भी यही आशा करते हैं कि Mario Rivera के अंडर में पेरोसिविच और मार्सेलो अच्छा खेले। तो दोस्तों अब ये बात आता है, क्या Mario Rivera अगले सीज़न east bengal fc के साथ कंटिन्यू करेंगे या फिर नहीं। तो मेरे मन में ये सवाल चल रहा था, तो शायद आपके मन में भी ये सवाल चल रहा होगा। तो अगर आपके मन में भी ये सवाल चल रहा है तो प्लीज़ कमेंट करिए। তো আমি এখনই বলে দিচ্ছি বন্ধুরা, Mario Rivera আগে বছর থাকছেন কি থাকছেন না এখনই বলার সম্ভব নয়, কিন্তু এটা আমি বলে দিই কি east bengal fc কর্মকর্তারা Mario Riveraর কাজ দেখে অনেকটাই খুশি আছেন। तो इसीलिए दोस्तों बहुत ज़्यादा चांस है कि Mario Rivera अगले सीज़न कंटिन्यू करे as a head coach for SC East Bengal FC। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है कि Mario Rivera अगले सीज़न कंटिन्यू करेंगे या फिर नहीं। तो मेरे ख्याल से तो Mario Rivera के अंडर में SC east bengal fc अच्छा प्रदर्शन कर रही है और शायद अगर Mario Rivera को और मौका दिया जाए तो मुझे लगता है Mario Rivera एक अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं अगले सीज़न। तो ये सीज़न तो east bengal fc का ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गया है, क्योंकि दोस्तों अभी बहुत ही ज़्यादा आगे चले गई है आईएसएल के बाकी सारी टीम। तो east bengal fc के लिए अभी संभव नहीं है कि वो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करे। तो इससे बेहतर यही होगा कि east bengal fc अगले सीज़न की तैयारी करे और वैसा ही हो रहा है। तो east bengal fc management अभी इन्वेस्टर के खोज में है। और दोस्तों बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज का नाम आ रहा है, बहुत सारे र्यूमर्स आ रहा है east bengal fc के न्यू इन्वेस्टर्स को लेकर। আর যদি বন্ধুরা আপনারা इन्वेस्टर নিয়ে वीडियो देखते চান তাহলে আমাকে कमेंट बॉक्स से অবশ্যই জানাবে। तो दोस्तों मैं कोशिश करूंगा आपको सही न्यूज़ देने की। तो चलिए फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।